मंत्री प्रदेश के क्रशी मंत्री कमल पटेल ने सुमवार को इंदोर में मेडिया से चर्चा के दोरान नए क्रशी कानूनों की जोड़दार वकलात की और कहा कि इससे किसानों की दशा में परिवर्तन होगा मंत्री पटेल ने कहा कि 5 लाक लोग देश में करोड़ोपती है बाकी देश गरीब है किसानों की आये 7200 रुपे हैं किसानों की उपच का फायदा दूसरे लोगों ने अब तक खोब उठाया है लेकिन आप किसानों के पड़े लिखे बेटे खेती भी करेंगे और व्यापार व्यावसाई भी करेंगे साथ ही बिचोलियों के बगेर सीधे अपनी उपच बाजार में बेच सकेंगे उन्होंने कहा कि विपक्ष किसानों को भड़का रहा है और मंडिया उद्योग पतियों के हाथ में चली जाएगी ये बात बता रहा है इसके अलावा विपक्ष बेवज़ा अडानी और अंबानी का राग अलापता है क्या ये घराने छे साल में पेदा हुए है यहाँ घराने तो नहरु जी के समय के है वही उन्होंने कहा कि क्रशी कानून किसानों के हित में है और इससे उन्हें ही फायदा होगा इधर मंत्री कमल पतिल ने इंदोर में पदस्त, उप संचालक प्रशी, विजय चोरसिया को ब्रहष्टाचार के आरोपों के चलते जल्दी आठाने की बाद भी कही है है कि मैंनत कोन गरता है वह माल हं उप दिया करें अब बता रहें हमारे बाट्रादा वने अब अब हमारे लड़के पढ़े लेघो होगे और मोदी जी है प्रदान मन्ति शिवरा जी मुख मंत्री कमल्फ्रिल्क रसे मंत्रिय अब हमारे किसान के बेटे खेटी भी करेंगे व् पर यह किसान कानों को किया है एक बारे में आप ही बता दो मियने का ओम पड़े दी आपका मकान कितने का है बोले एक करोण को गाओं घृपकर है पी कानों बताए में यहां जाता हूँ चोपाल लगाता हूँ और तनमिन करता हूँ किसान उसे पूछेंगे करने वाले अगर किसान समर्दन में तो साथ में और करेगा क्यों कि यह कानून उसकी हित्म है